Hello traders, welcome back to my channel Equity Star. Traders, आज की इस video में हम लोग बिल्कुल ही एक बेसिक टू एडवांस सीरीज का नेक्स्ट video यहाँ पे लेके आया हूँ। इस video में हम लोग देखने वाले हैं कि सबसे मोस्टली जो गलतियाँ करते हैं trader, खास करके बिगनर्स, वो क्या चीज़ में करते हैं। देखिए, सबके पास strategy होता है, प्लान होता है, उसके अकॉर्डिंग ट्रेड एग्जीक्यूशन होता है, राइट। अब यहाँ पे बात आती है कि बहुत सारे लोग ट्रेड को राइट वे में एग्जीक्यूट ही नहीं कर पाते हैं। आप सोचो कि अगर आपने ट्रेड को सही तरीका से आइडेंटिफाई करके उसको आप एग्जीक्यूट नहीं कर पाया, यानी कि बाय और सेल नहीं कर पाया, तो क्या आपको वो प्रॉफिट दे पाएगा? गाइज, अगर आपका ट्रेड सही भी है, strategy सही भी है, अगर आपने ENTRY सही से नहीं बनाया तो आपका बहुत सारी प्रॉब्लम हो सकती है। हो सकता है आपका stoploss यहाँ पे हिट हो जाए और आपका stoploss वहाँ पे हिट करने के बाद आप वहाँ पे नया ट्रेड जो लोगे, ओवर ट्रेड करने लगोगे, रिवेंज ट्रेड करने लगोगे और अगेन आपको वहाँ पे लॉस कर देगा। तो सबसे जो इम्पोर्टेंट आता है कि अगर आपके पास कोई strategy है, आप सिस्टमेटिक trader है, strategy बेस्ड trading करते हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन ENTRY आपका गलत हो जाता है तो गाइज वहाँ पे बहुत सारे प्रॉब्लम हो सकती है। लेकिन वहीं पे अगर आपने ENTRY परफेक्ट कर दिया तो फिर आपका stoploss तो पहले से प्री डिफाइंड होता है। टारगेट हम लोग उसके अकॉर्डिंग, मार्केट के बिहेवियर, मार्केट के मोमेंटम के अकॉर्डिंग टारगेट डिसाइड करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे बात आती है कि अगर हमारा ENTRY स्ट्रॉन्ग हो जाए, राइट हो जाए, तो किस तरीका से हम लोग प्रॉफिट बना सकते हैं और राइट हम लोग कर कैसे सकते हैं। आखिर ENTRY हम लोग live मार्केट में कैसे डिसाइड कर सकते हैं, कैसे इजीली सोच सकते हैं कि यहाँ पे ENTRY बनेगा और ENTRY करने के कितने तरीके हैं। जैसे कि बहुत सारे लोग यही समझ नहीं पाते हैं, ENTRY का प्रोसेस है, ऐसा नहीं कि कोई ब्रेकआउट पे ENTRY करता है, कोई बुलिश ब्रेकआउट पे ENTRY करता है, कोई कैंडल स्टिक पैटर्न पे करता है, कोई चार्ट पैटर्न पे करता है। आप किस टाइप के पैटर्न को प्रेफरेंस देते हैं ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और मोस्टली ENTRY के लिए कौन सा मतलब strategy या कौन सा ट्रिक अपनाना चाहिए, बिगनर्स कैसे गलतियां करता है, इन चीज़ को इस video में कंप्लीटली हम लोग देखने वाले हैं। तो video को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा, कुछ ना कुछ मैं आपको यहाँ पे यूनिक चीज़ें पढ़ा के जाऊँगा जिससे कि आपको नेक्स्ट जो आप trading स्टार्ट करेंगे, स्टार्ट करने से पहले आपको ये video काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा और right ENTRY आप बना के बहुत अच्छा प्रॉफिट बना सकते हैं। तो video में आगे बढ़ने से पहले टू द पॉइंट चलते हैं। अगर इस चैनल में न्यू है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और video पसंद आता है तो video को Like एंड शेयर जरूर कीजिएगा। यहाँ पे चार्ट को थोड़ा सा मैं बड़ा कर देता हूँ जिससे कि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो समझने में। जस्ट एज इट इज इसी चार्ट को हम लोग लेते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपको बताना चाहूँगा। यहाँ पे देखिए एक सपोर्ट लेवल ड्रॉ हो गया। सबसे पहले हम लोग जहाँ पे सपोर्ट को देखते हैं, यहाँ पे सपोर्ट को देख रहे हैं, तो हम लोग इधर के मार्केट को एक्सपेक्ट नहीं करेंगे कि मार्केट क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। हम लोग बातों को समझने का कोशिश करेंगे। सबसे पहले मार्केट यहाँ पे ओपन हुआ है और यहाँ से कंसिस्टेंटली देखिए यहाँ तक आया है, ठीक है।
अब यहाँ पर जो आया है तो यहाँ पे मार्केट क्या हुआ, सपोर्ट लिया है, ठीक है, सपोर्ट लिया है। कितने लोग ये भी गलतियाँ करते हैं जब मार्केट में कोई कैंडल यहाँ पे बनता है इस सपोर्ट लेवल पे और उस कैंडल का शैडो पार्ट भी नीचे आता है, जैसे कि इस ग्रीन कैंडल का शैडो पार्ट यहाँ तक आया हुआ है, बहुत सारे लोग इसमें भी इंटर कर जाते हैं। गाइस जब तक कोई कैंडल किसी लेवल को ब्रेकआउट ना दे और वहाँ पे क्लोजिंग ना दे तब तक एक कंफर्मेशन हम लोग को नहीं मिलता है कि मार्केट यहाँ से नीचे ही जाएगा या फिर यही कैंडल बन के ऊपर चला जाएगा रिफ्लेक्ट करके, किसी को पता नहीं होता है। इसीलिए कैंडल क्लोजिंग का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर क्लोज हो गया तो वो आपके डायरेक्शन में परफेक्टली काम करेगा, राइट। ये चीज़ें फर्स्ट जो गलतियां हैं यही गलतियां हैं, इसीलिए बहुत सारे बिगनर्स यहाँ पे गलती कर देते हैं और अपने कैपिटल को नुकसान कर देते हैं। यहाँ पर जिस तरीका से मार्केट सपोर्ट ले रहा है, देखिए मार्केट उसके बाद ये ग्रीन कैंडल भी बनाया है। जब यहाँ पे मार्केट गैप डाउन ओपन होने के साथ यहाँ पे इतना बड़ा फॉल डाउन दे सकता है तो क्या लगता है कि आपको अगर अपसाइड मार्केट को जाना होता तो क्या यहाँ से अपसाइड नहीं जाता है, इस गैप को फिल नहीं करता? तो गाइस ये भी यहाँ पे प्लस पॉइंट है। इसीलिए जब यहाँ पे मार्केट ऊपर जाना चाहा इस सपोर्ट लेवल से तो ये एक ट्रैपिंग मोड है। बहुत सारे बायर्स यहाँ भी ट्रैप हो गए होंगे। ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि ये वाला देखिए एक रेंज है, यहाँ पे देखिए एक रेंज बना दिया जिसको लोग बॉक्स strategy या फिर एक स्मॉल रेंज मोमेंटम भी बोलते हैं। इसको ब्रेकआउट देखिए ऊपर क्लोजिंग किया, बहुत सारे लोग यहाँ पे बाय कर गए होंगे, क्योंकि यहाँ पर जो बायर्स आया होगा वो रिटेल trader ही होगा और इनको बिल्कुल भी पता नहीं होगा कि मार्केट का ट्रेंड कैसे फाइंड करते हैं, मार्केट एक्चुअली में यहाँ पे किस ट्रेंड में है। अगर ये सब चीज़ें आपको अभी भी प्रॉब्लम है तो गाइज रियली आप लोग गलती करते ही जाएंगे, आपके ग-, आपके, आ, इसमें जो है ना trading स्टाइल में कोई इंप्रूवमेंट देखने को नहीं मिलेगा। तो आपको ट्रेंड तो पता ही रहना चाहिए, उसके बाद ENTRY की बातें आती है। अब जब मार्केट यहाँ पे आया, यहाँ पे आने के बाद रिट्रेस किया, रिट्रेस करने के बाद अगेन देखिए नीचे गया। अब यही वाला कैंडल हमारे लिए सबसे परफेक्ट होता है, जो कैंडल इस लेवल को ब्रेकडाउन कर दे और इसके नीचे क्लोजिंग भी दे दे। अगर मार्केट यहाँ पे, अ, इसको ब्रेकडाउन करने के पहले ही रिट्रेस कर दिया तब तो डायरेक्टली हम लोग इस कैंडल के क्लोजिंग पे यहाँ पे ENTRY बना सकते हैं और देखिए आपको टारगेट, शानदार टारगेट मिल गया। ठीक है, आप लोगों ने यहाँ पे समझ गया कि जब मार्केट ब्रेकआउट डायरेक्टली नहीं देता तो एक रिट्रेसमेंट जरूर देता है, और रिट्रेसमेंट वाला पार्ट ये जैसे ही यहाँ पे एंड हो गया, इसके बाद जो भी कैंडल ब्रेकडाउन करता है नीचे क्लोजिंग देता है, डायरेक्टली यहाँ पे हम लोग बाय कर सकते हैं। लेकिन बहुत सारे लोग यहाँ पे मिस करते हैं, गलत ENTRY ले लेते हैं, इधर ही कहीं ले लेते हैं और ये मार्केट यहाँ पे इसको आ, बाय के लिए जाते हैं तो नुकसान कर ही देता है। लेकिन अगर आपने यहाँ पर भी सेल किया होगा तो भी आपको यहाँ पे stoploss ले लिया होगा, क्योंकि इतना दूर तक आप होल्ड नहीं रख सकते हैं। बिगनर्स जो है ना इतना दूर तक होल्ड नहीं रख सकते, इतना पैसेंस नहीं होता है। इसीलिए right ENTRY करना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि इस कैंडल पे हम लोग right ENTRY यहाँ पे बना सकते हैं, बहुत अच्छा प्रॉफिट भी बना सकते हैं। अब देखिए अगेन यहाँ पे बात ही आती है कि जब मार्केट ये वाला सपोर्ट लेवल हमारा ड्रॉ है, मार्केट यहाँ पे आया, यहाँ से अगेन ऊपर गया।
ऊपर जाने के बाद देखिए परफेक्टली ये कैंडल काफ़ी अच्छी तरीका से ऊपर गया, यहाँ पे ब्रेकआउट दिया, बहुत सारे लोग फिर से यहाँ पे बाय कर लिए होंगे। क्यों गाइस? जब मार्केट का ट्रेंड यहाँ पे डाउन ट्रेंड है ना, तो मार्केट कभी भी अप ट्रेंड में बहुत जल्दी नहीं लौटता है। यहाँ पे कम से कम एक से दो दिन कंटिन्यू ट्रेंड को जरूर कंटिन्यू करता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करेगा मार्केट, जब भी ऊपर जाएगा ट्रैप करेगा, एक रिट्रेसमेंट के लिए जाएगा और मार्केट अगेन अपने ट्रेंड को कंटिन्यू करेगा। यहाँ पे देखिए मार्केट रिट्रेस किया, कंटिन्यू किया डाउन ट्रेंड को, रिट्रेस किया, कंटिन्यू किया डाउन ट्रेंड को, थोड़ा देर पॉज किया, डाउन ट्रेंड को कंटिन्यू किया। अब दो से तीन दिन यहाँ से यहाँ तक अगर डाउनफॉल हो चुका है तो अब मार्केट रिवर्सल के बारे में सोचेगा, जो यहाँ पे देखिए रिवर्स किया भी है, ठीक है। अब यहाँ पे बात आती है कि क्या मार्केट यहाँ पर जो देखिए अगेन यहाँ पे बायर्स ट्रैप हुआ और उसका stoploss यहाँ पे कटा। हमारे लिए यही वाला कैंडल रिजेक्शन कैंडल, जिसको ट्रैपिंग कैंडल भी बोलते हैं, जो मार्केट में यहाँ पे बायर्स को ट्रैप किया और वही कैंडल सेकेंड कैंडल यहाँ पे stoploss ले लिया, तो इसीलिए इसको हम लोग ट्रैपिंग कैंडल भी बोलते हैं। और जस्ट हम लोग ट्रैपिंग कैंडल के नीचे ही यहाँ पे ENTRY बनाते हैं और इसी ट्रैपिंग कैंडल के ऊपर stoploss होता है। क्यों? क्योंकि मार्केट का ट्रेंड यहाँ पे डाउन है, इसीलिए हमको जब भी सोचना है तो डाउन ट्रेंड के बारे में सोचना है, तो यहाँ पे हमारा परफेक्ट ENTRY होगा। और देखिए टारगेट आपके सामने सारे टारगेट यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। अब ये तो मैंने सेल साइड के बारे में आपको ENTRY बताया कि किस तरीका से ENTRY ले सकते हैं। अगर हम जस्ट यहाँ की बात करें, देखिए यहाँ पर क्या हुआ है, मार्केट जो क्लोजिंग किया वो यहाँ पे किया है, ठीक है। प्रीवियस डे के अकॉर्डिंग यहाँ पे ये न्यू डे ओपन हुआ, गैप अप ओपन हुआ था, यहाँ तक मार्केट क्लोज कर दिया था, तो एक सपोर्ट हमारा यहाँ पे बन गया। जब मार्केट यहाँ से नीचे आया और यहीं पे आके देखिए सस्टेन करने लगा, ठीक है। नेक्स्ट डे की बात कर रहा हूँ, इसी सपोर्ट लेवल पे सस्टेन करने लगा। जब गाइज मार्केट यहाँ पे रिट्रेस करने के लिए आया और सस्टेन करने लगा तो इस कैंडल के हाई पे हम लोग बाय बना सकते हैं। क्यों बना सकते हैं? देखिए अगर यहाँ पर रेगुलर वे में अगर आप सोचे तो मार्केट जैसे यहाँ पे ब्रेकआउट दिया तो इस लेवल को पूरी तरीका से देखिए ऊपर ब्रेकआउट करके क्लोजिंग भी दे दिया। अब क्या इस क्लोजिंग पे आप डायरेक्टली यहाँ पे इंटर कर सकते हैं बाय के लिए? गाइज ऐसा नहीं कर सकते हैं। ऐसा किस लिए नहीं कर सकते हैं? अगर आप डायरेक्टली बाय करेंगे तो यहाँ पे अगर मार्केट बुलिश ब्रेकआउट देता है तब तो आपको टारगेट दे देगा, अदरवाइज यहाँ पे एक रिट्रेसमेंट जरूर करने के लिए मार्केट एक रेड कैंडल बनाएगा। लेकिन अगर मैं बुलिश ब्रेकआउट की बात करूँ तो वो रेयरली कभी भी 95% से अगर मैं देखूँ 100% में तो 5% ओनली यहाँ पे बुलिश ब्रेकआउट देखने को मिलता है और 95% जब भी यहाँ पे ब्रेकआउट देगा तो मार्केट रिट्रेसमेंट के बारे में जरूर सोचता है। यहाँ पे हो सकता है या तो पहले ब्रेकआउट के पहले यहाँ पे रिट्रेस कर देगा, उसके बाद ब्रेकआउट देगा, या कभी-कभी क्या करता है मार्केट डायरेक्टली ब्रेकआउट दे देगा, उसके बाद रिट्रेसमेंट करेगा।
तो ये दोनों चीज़ें हमको समझना है। जैसे कि यहाँ पे मैंने बताया, पहले यहाँ पे रिट्रेस कर गया, सेकेंड टाइम ब्रेकआउट दिया, ऐसा भी होता है, ठीक है। तो यही चीज़ें यहाँ पे क्या हुआ, डायरेक्टली ब्रेकआउट कर दिया। इसके बाद देखिए नेक्स्ट डे जब ओपन हुआ तो ब्रेकआउट जब डायरेक्टली किया, रिट्रेसमेंट नहीं किया है, तो अब हमको ये रिट्रेस करने का मौका दिया और रिट्रेस किया एग्जैक्टली इसी लेवल तक। इसीलिए हमारा जो ये रिजेक्शन कैंडल अगेन यहाँ से आ रहा है, बाइंग को यहाँ पे बायर्स जो है स्ट्रॉन्ग हो रहा है, तो यही कैंडल हमारा ENTRY कैंडल हो जाएगा और यहाँ पे stoploss हो जाएगा। तो इस तरीका से हम लोग RIGHT ENTRY ले सकते हैं। जिस RIGHT ENTRY अगर आपका बन गया तो आप सोचो कि यहाँ पे stoploss किसी भी हाल में यहाँ पे आपका लेगा ही नहीं, किसी भी कंडीशन में नहीं लेगा। और RIGHT ENTRY जैसे बना उसके बाद देखिए टारगेट आपको देखिए कितना बड़ा टारगेट देके गया। यही चीज़ें मेरा कहना है कि अगर ENTRY आपने सही बना लिया तो stop loss and target market खुद बता देता है कि कहाँ पे stoploss होगा और कहाँ पे टारगेट होगा, ठीक है। टारगेट अगर आप देखते हैं बाय करते हैं तो ऊपर का रेजिस्टेंस लेवल के अकॉर्डिंग टारगेट डिसाइड कर सकते हैं। और गाइज अगर आप सेल करते हैं तो नीचे के सपोर्ट लेवल, जैसे यहाँ पे मैंने सेल किया तो नीचे का जो भी सपोर्ट, पहला ये सपोर्ट लेवल है और सेकंड में ये सपोर्ट लेवल है, दोनों टारगेट आपको यहाँ पे देखिए डन कर दिया है। तो इस तरीका से हम लोग RIGHT ENTRY बना सकते हैं। और जो प्रॉब्लम बहुत सारे बिगनर्स को था कि कैसे ENTRY कर सकते हैं, ठीक है, तो यहाँ से मुझे उम्मीद है कि इस video से आप लोग को ये चीज़ें क्लियर हो गया होगा। इसके बाद भी अगर मैं किसी टॉपिक को आपको लगता है कि इस टॉपिक पे video बनाना चाहिए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख देना, मैं उसको कवर करने का कोशिश करूंगा नेक्स्ट video में। तो गाइज अगर ये video पसंद आया तो video को Like एंड Share जरूर कीजिएगा। चैनल में न्यू है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you so much for your love and support.